नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation शुरू होगी थोड़ी ही देर बाद। दोस्तों, dictation का मैटर और ये सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर भी मिल जाएगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां से जुड़कर dictation का मैटर और ये सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन पा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट। बिहार में शिक्षा विभाग की ओर से जारी एक ताज़ा फरमान के बाद इस महकमे के कर्मचारी अब जींस टी शर्ट नहीं पहन पाएंगे और उन्हें कार्यालय में औपचारिक कपड़े पहनकर आना होगा। विभाग का कहना है कि जींस पैंट और टी शर्ट कार्यालय संस्कृति के खिलाफ है, इसलिए इसे पहनने पर मनाही होगी। भारतीय परिप्रेक्ष्य में इस पहनावे को लेकर आम धारणा यही रही है कि यह एक विदेशी कपड़े का अनुगमन है और इसे अनौपचारिक रूप से ही पहना जा सकता है। आमतौर पर कार्यालयों या किसी समारोह आदि में लोग कमीज, पैंट या अन्य कपड़ों को तरजीह देते रहे हैं। यही वजह है कि बिहार में शिक्षा विभाग के आदेश को लेकर कर्मचारियों या अन्य पक्ष की ओर से कोई खास आपत्ति सामने नहीं आई है। बिहार में इस तरह का आदेश कोई पहली बार नहीं आया है। इससे पहले 2019 में भी सरकार ने राज्य सचिवालय में सभी कर्मचारियों के जींस और टी शर्ट पहनने पर पाबंदी लगा दी थी और उन्हें साधारण, हल्के और आरामदायक कपड़े पहनकर दफ्तर आने को कहा था। तब इसे लेकर कहा गया था कि इसका मकसद कार्यालय की मर्यादा बरकरार रखना है।
किसी विभाग में कर्मचारियों के लिए कोई खास नियम तय करना उसके अपने अधिकार क्षेत्र में है और पहनावे को भी इसी संदर्भ में देखा जा सकता है। लेकिन यह कैसे तय किया जाएगा कि कार्यालय संस्कृति के मुताबिक औपचारिक परिधान में आने वाला कोई कर्मचारी जींस पैंट या टी शर्ट पहनने वाले किसी व्यक्ति से ज़्यादा सक्षम, जिम्मेदार और अपने दायित्वों के प्रति सजग है। हालांकि बिहार के शिक्षा विभाग के आदेश में फ़िलहाल इसे किसी ड्रेस कोड या एक रूप परिधान के आदेश की तरह नहीं देखा जा रहा है, क्योंकि इसमें कोई खास पहनावा तय नहीं किया गया है। लेकिन एक बार फिर ऐसे फरमान के सकारात्मक और नकारात्मक पहलुओं और उसके औचित्य पर बात हो रही है। विशेष रूप से जीन्स पैंट और टी शर्ट पहनने पर पाबंदी के बाद यह सवाल उठा है कि किसी पहनावे को किन आधारों पर औपचारिक या अनौपचारिक घोषित किया जाता है। किसी भी देश काल में पहनावा एक ऐसा पहलू रहा है जो वक्त और ज़रूरत के साथ बदलता रहा है और अलग अलग संस्कृतियों में लोग इसे सुविधा, सहजता, पसंद, उपयोगिता, उपलब्धता आदि के लिहाज से अपनाते हैं या फिर उसके प्रति आकर्षित नहीं होते हैं। स्टॉप। दोस्तों, आपको हमारी dictation कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर दें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।